और एक एक ला, और बात बताना इस कॉन्टेक्स्ट से अलग, अगर कोई हमारी लाइफ से चला जाता है हमें मिसअंडरस्टैंड करके, तो हमें वेट करनी चाहिए कि उसको रियलाइज हो।
हम्म ओके, आपको वेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये सवाल है।
हाँ। हाँ जी।
देखिए ये डिपेंड करता है कि देखिए ये तो डिपेंड करेगा कि आपका उसके साथ रिलेशन कैसा था और आप।
कि भूल जाना चाहिए। मेरा बेस्ट फ्रेंड था, मतलब मेरा बेस्ट फ्रेंड, चंडीगढ़ में मैंने मैंने डिग्री की, तो हम अ, इकट्ठे होते थे, मतलब हर टाइम इकट्ठे उठना, इकट्ठे बैठना, सब कुछ।
ओके
तो एक दिन उसकी गर्लफ्रेंड बन गई और उसकी गर्लफ्रेंड को अच्छा नहीं लगा कि मतलब हम इतने क्लोज फ्रेंड्स हैं। तो उसने, वो चाहती थी कि हम अलग हो जाएं।
okay. ओके.
वो पता नहीं उसने मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट कर दी मेरे मेरे को और उसमें, और हमने बात करनी छोड़ दी क्योंकि ऑब्वियसली उसकी गर्लफ्रेंड कंफर्टेबल नहीं थी कि वो मेरे से बात करे।
okay.
तो हमने बात करनी छोड़ दी। और अब मैं यही अब मैं आगे बढ़ जाऊँ ना लाइफ में ये भूल के, क्योंकि मुझे पता ही ये नहीं ठीक हो सकता। पर म- ना उस, मेरी कोई गलती थी ना उसकी कोई गलती थी। कि मेरे को वेट करनी चाहिए कि वो जब वो रियलाइज करेगा एक दिन कि अ, उसने गलत किया किसी की बात सुन के।
ओके. अच्छा, जब आपने बात की शुरुआत की ना तो आपने बोला कि आपका बेस्ट फ्रेंड था, है ना?
हाँ जी।
पर शायद आप उसकी बेस्ट फ्रेंड नहीं थी।
पता नहीं अब ना वो बोलता तो यही था कि मैं थी।
होगा, बोलता होगा, लेकिन शायद मीन नहीं करता हो। पर आप मीन भी करती थी और बोलती भी थी। अगर कोई इस तरह से आप पर भरोसा ना रखकर किसी और की बात पर भरोसा रखता है तो हमेशा ध्यान रखना कि आपके रिश्ते में कहीं ना कहीं चीज़ें सही नहीं थी।
हम्म।
अब उसके लिए वेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए ये आपका डिसीजन है, लेकिन मैं फिर से यही बोलूँगा कि वो आपके लिए बेस्ट फ्रेंड था, पर शायद आप उसके लिए बेस्ट फ्रेंड नहीं थी।
ओके। हम्म।
और इसमें दुखी होने वाली कोई बात नहीं है, आपने अपनी तरफ से सारी चीज़ें की।
एग्जैक्टली। नहीं, मैं बिल्कुल दुखी नहीं हूँ। हम्म,
देखिए, आपने अपनी तरफ से सारी चीज़ें की और आप जब आपने बताया।
हाँ जी। मैंने पूरा बेस्ट दिया, मैंने मनाया भी, मैं चंडीगढ़ भी गई उसे मनाने। मैंने जितना कर सकती थी कर लिया, पर वो बार बार उसकी गर्लफ्रेंड बोलती है कि नहीं, तो वो कहते हैं नहीं। तो फिर मैंने भी कहा, मैंने मेरी मतलब अब मैं भी नहीं करती कांटेक्ट।
ओके, ओके,
पर कभी कभी बिलीव नहीं होता कि किसी पर्सन जिसके साथ तुमने इतना टाइम स्पेंड किया है, इतना ज़्यादा, वो तुम्हें छोड़ के जा सकते हैं।
तो देखो, तुम्हारे पास दो मेमोरीज़ हैं, एक अच्छी मेमोरीज़ हैं और एक बुरी मेमोरीज़ हैं। तो हमेशा जैसा मैं बोलता हूँ, ये आप लोगों की चॉइस होती है, तो ये वैसे ही आपकी चॉइस है कि आप कौन सी मेमोरी को अपने पास रखना चाहती हैं और कौन सी मेमोरी को आपसे दूर।
हम्म।
वो डिपेंड करेगा आपके ऊपर।
हम्म।
कभी भी
तो अगर वो मुझे बाय चांस कभी लाइफ में मिले कभी, तो
हम्म
मतलब मुझे तो बुरा लगा हुआ है ना कि वो चले, उसने छोड़ा, एज इन मिसअंडरस्टैंड किया मुझे और फ्रेंडशिप खत्म कर दी, तो मुझे वापस एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं?
देखिए, वो आप पर डिपेंड करता है कि आप क्या करना चाहेंगे। रिश्ता ख़त्म नहीं हुआ है कभी भी और ना ही कभी होगा। वो मेमोरीज हमेशा आएंगी जब भी वो आपके सामने आएंगे, लेकिन उसको आगे लेकर जाना है या नहीं, अगर आपको पता है कि आगे लेकर नहीं जा सकते हैं हम, तो अच्छी चीज़ यही होती है कि हम उसको बहुत अच्छे नोट पर बंद करें और उस पिटारे को अपने पास रख लें और आगे बढ़ जाएं।
हम्म। है ना? नहीं तो वो चीज़ दोबारा हो सकती है।
होता तो ऐसा ही है। हम्म लेकिन होता तो ऐसा ही है। बाकी डिपेंड करता है कि कौन कैसा करता है।
हम्म। पर जब से उसका केस हुआ है ना, मैं किसी पे ट्रस्ट नहीं कर पाती।
ओके, मैंने आपसे उस वक्त यही चीज़ बोली थी कि अगर आप इस तरह से रिश्तों को संभालेंगी तो एक समय आएगा जिस समय आप शायद किसी पर भरोसा नहीं करेंगे और वो अच्छी बात नहीं है।
हाँ जी।
तो इन चीज़ों को आप रोक सकती हैं, आपके हाथ में है सारी चीज़ें। बस वो पहला कदम आपको उठाना है वो एक्सपीरियंस का।
ओके। और ठीक है, thank you so much. आप जब नेक्स्ट लाइव आओगे I catch up
Okay okay,
and I try, तब तक मैं ये सब ठीक कर चुकी हूँ।
बिल्कुल, मैं भी यही विश करता हूँ और बहुत अच्छा लगा आपसे बातें करके।
Thank you.
Okay, good night आपको, good night.
Good night.